पहाडियों के बीच बसे एक सहर में काई नाम का एक युवक रहता था अनिक शुनोतियों का सामना करने के बावजूद काई ने अपने शपनों को कभी नहीं भुलाया उनके पिता जो एक बिनम्र बढ़ ही थे एक दीन काई की नजर एक पुरानी धूल भड़ी किताब की कहानी पर पड़ी बहादुरी और शाहसी कहानियों से प्रिरित होकर उन्होंने अपनी यात्रा शुरू करने की कसम खाई संकाओं और असकलताओं के बावजूद काई ने अटूट द्रिस संकल्प के शाथ अपने शपनों को पीछा किया द्रिता और धर के माध्यम से काई ने अपने सहर को घिरने वाले पाड़ीयों की चोटी को पार करते हुए बाधाओं पर विजय प्राप्त की उनकी यात्रा ने उन्हें सिखाया कि हर जटका विकास का एक आउसर होता है प्रतिक कदम के साथ काई मजबूत, समझदार और अधिक दढ़ हो गया अंत में जाई सबसे उची चोटी पर खड़ा हो गया और नीचे दुनिया को देख रहा था उनकी कहानी ने दुसरे को निखोकर अपने सपनों को पिछा करने की प्रेरित किया यह शावित किया कि साहस और दढ़ता के शाथ कुछ भी संभाव है अजया को राव है अजया को अबदाए यह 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 झाल झाल